हेलो, नमस्कार, मैं Shivraj Singh YouTube channel education Mitra पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम साइंस के एक सीरीज लेकर चल रहे हैं और इस सीरीज में मैं आपको प्रकाश का सेकंड पार्ट आज पढ़ाने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो सूटेबल लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि नए वीडियो आने वाले हैं और आपको इसका नोटिफिकेशन है वो मिलता रहे। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, प्रकाश का वेग है, ऑप्शन नंबर एक है तीन इंटू दस की पावर आठ सेंटीमीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर दो है तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर तीन है तीन इंटू दस की पावर आठ किलोमीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन नंबर चार है तीन इंटू दस मील प्रति सेकंड। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको हर रोज़ बताता हूँ, आप पहले अपने वीडियो को पॉज कीजिए और एक बार अपनी तरफ से आंसर को देखिए कौन सा आंसर सही हो सकता है। ऐसे आप दस आंसर मिलाइए और दस में से आपके कितने नंबर आते हैं उन नंबर को आप चूज कीजिए और आपको पता चल जाएगा हम जीएस के कौन से स्तर पर चल रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो है इसका राइट आंसर है, तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? ऑप्शन नंबर एक है वर्णमंडल, ऑप्शन नंबर दो है किरीट या कोरोना, ऑप्शन नंबर तीन है प्रभावमंडल, ऑप्शन नंबर चार है कोई भाग नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर दो, किरीट या कोरोना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में होता है, दो नंबर पृथ्वी बीच में होती है, तीन नंबर सूर्य बीच में होता है और चार नंबर सूर्य चंद्रमा तथा पृथ्वी एक रेखा में हो तथा बृहस्पति उस रेखा पे न हो। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर एक, चंद्रमा बीच में हो। जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आ जाता है तब हमारा सूर्य ग्रहण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, चंद्र ग्रहण कब घटित होता है? ऑप्शन नंबर एक है अमावस्या के दिन, ऑप्शन नंबर दो है पूर्णिमा के दिन, ऑप्शन नंबर तीन है अर्ध चंद्र के दिन, ऑप्शन नंबर चार है अमावस्या एवं पूर्णिमा के दिन। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर दो, पूर्णिमा के दिन। तो चंद्र ग्रहण होता है वो पूर्णिमा के दिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, सूर्य ग्रहण कब होता है? ऑप्शन नंबर एक है अमावस्या के दिन, ऑप्शन नंबर दो है पूर्णिमा के दिन, ऑप्शन नंबर तीन है किसी भी दिन, ऑप्शन नंबर चार है चतुर्थांश चंद्रमा के दिन। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर एक, अमावस्या के दिन। सूर्य ग्रहण होता है वो अमावस्या के दिन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पानी से पानी से पैर लटकाकर बैठा हुआ व्यक्ति उसका पैर ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है और छोटा भी दिखाई देता है, इसका क्या कारण है? ऑप्शन नंबर एक है अपवर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर दो है परावर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर तीन है विवर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर चार है प्रक्षेपण के कारण। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर एक, अपवर्तन के कारण। यानी प्रकाश के अपवर्तन के कारण छोटा दिखाई देता है और ऊपर उठा हुआ भी दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, पानी में डूबी हुई एक छड़ी किस संवर्त के कारण मुड़ी हुई प्रतीत होती है? ऑप्शन नंबर एक है प्रकाश का परावर्तन, ऑप्शन नंबर दो है प्रकाश का विवर्तन, ऑप्शन नंबर तीन है प्रकाश का अपवर्तन और ऑप्शन नंबर चार है प्रकाश का प्रकीर्णन। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश के अपवर्तन के कारण कोई भी चीज़ है वो मुड़ी हुई दिखाई देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह हो जाती है, सीधी रेखा में चली जाती है। ऑप्शन नंबर दो है अभिलंब की ओर झुक जाती है, ऑप्शन नंबर तीन है अभिलंब से दूर हट जाती है और ऑप्शन नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, अभिलंब की ओर झुक जाती है। जब कोई प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर झुक जाती है। और नेक्स्ट एक क्वेश्चन और बनता है यहाँ से, जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। ये तो अभिलंब की ओर झुक जाती है और जो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है वह अभिलंब से दूर हट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? ऑप्शन नंबर एक है अपवर्तन और परिक्षेपण के कारण, ऑप्शन नंबर दो है प्रकीर्णन और अपवर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर तीन है विवर्तन और अपवर्तन के कारण, ऑप्शन नंबर चार है अपवर्तन और परावर्तन के कारण। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, अपवर्तन और परावर्तन के कारण। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारे इस वीडियो का, सूर्य से प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है यदि प्रकाश वायु से कांच में जाए। ऑप्शन नंबर दो है वायु से जल में जाए। ऑप्शन नंबर तीन है कांच से वायु में जाए। ऑप्शन नंबर चार है जल से कांच में जाए। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर तीन, कांच से वायु में जाए, तब सूर्य का आंतरिक परावर्तन हो सकता है। तो दोस्तों ये थे हमारे टेन क्वेश्चन। कैसे लगे आपको कमेंट में राय जरूर दीजिएगा और धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। So thank you.